नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको Patanjali amla juice के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगी कि इसके क्या-क्या अद्भुत फायदे हैं और आपको कैसे इसका प्रयोग करना चाहिए, किस समय पर इसका प्रयोग करना चाहिए और इसके नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं और इसे पीने से पहले आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। तो आंवला जूस से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए क्योंकि तभी आपको सही और सटीक जानकारी मिल पाएगी। तो दोस्तों अगर हम बात करें इस प्रोडक्ट की यानी कि amla juice की, तो यहाँ पर इस एक लीटर की बॉटल की जो कीमत है वो है एक सौ चालीस रुपये, जिसे आप किसी भी पतंजलि स्टोर से खरीद सकते हो, यहाँ तक कि आप ऑनलाइन भी इसे खरीद सकते हो। तो दोस्तों अगर हम बात करें इसके इंग्रेडिएंट के बारे में, तो ये 99.9% पूरी तरह से नेचुरल प्रोडक्ट है, यानी कि पूरी तरह से ये आंवले से बनाया गया है, लेकिन साथ ही इसमें थोड़ा सा सोडियम बेंजोनेट भी मिलाया गया है जो कि 0.015% है, जो कि एक तरह का प्रिजर्वेटिव है ताकि ये लंबे समय तक चल पाए। यहाँ पे दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपकी ये बॉटल सील्ड है तो इसकी एक्सपायरी डेट एक साल के लिए है। अगर आपने इस बॉटल को खोल दिया है तो आपको वन मंथ के अंदर ही इसे इस्तेमाल कर लेना है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके अद्भुत फायदों के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे Patanjali amla juice का जो पहला बेनिफिट है, जो पहला फायदा है, वो ये है कि ये कुपाचन में बहुत ज़्यादा सहायक है। दोस्तों यहाँ पे कुपाचन का जो अर्थ है वो है इनडाइजेशन। तो दोस्तों यहाँ पे कहने का अर्थ ये है कि आजकल गलत खान-पान के कारण या फिर गलत लाइफस्टाइल के कारण एक आम व्यक्ति का जो पाचन तंत्र है वो धीरे-धीरे समय के साथ कमजोर हो जाता है या फिर बिगड़ जाता है। तो ऐसे में amla juice का सेवन पाचन तंत्र को मजबूत बनाने में बहुत ही चमत्कारी ढंग से फायदा करता है। और इसके साथ-साथ जिनकी immunity काफ़ी कमज़ोर रहती है, जिन्हें आमतौर पर सर्दी जुकाम रहता है या बहुत ही जल्दी उन्हें वायरल फीवर हो जाता है, उनके लिए भी amla juice बहुत ही चमत्कारी तरीके से फ़ायदा करता है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आंवला में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है और इसी वजह से ये हमारे सेल्स की रक्षा करता है अगेंस्ट ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, जिसकी वजह से हमारी immunity तो बढ़ती ही है, लेकिन साथ ही साथ ये एंटी एजिंग के वे में भी हमारे शरीर पे, हमारे स्किन पे काम करना शुरू कर देता है। और इसका सेवन अगर आप रेगुलरली करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके स्किन में, आपके चेहरे में एक अलग सी चमक रहनी शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ दोस्तों हमारी बॉडी से ये टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, जिसका असर ना सिर्फ हमारे शरीर पर बल्कि हमारी स्किन पे भी साफ तौर पे दिखाई देना शुरू हो जाता है। ये अंदर से हमारी बॉडी की क्लेंजिंग करता है, हमारे इंटेस्टाइन्स की क्लेंजिंग करता है, हमारे खून को साफ करता है। इसके अलावा यह हमारे आंखों की रोशनी को बढ़ाने में भी मदद करता है और हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, बाल कमज़ोर होके टूट कर गिर रहे हैं, तो भी आप amla juice का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा इसका बहुत बड़ा एक और बेनिफिट है, ये हमारे वजन को कम करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसीलिए कहा जाता है कि amla juice का सेवन हल्के गर्म पानी में सुबह उठ के सबसे पहले करना चाहिए, क्योंकि amla juice का सेवन करने से हमारे इंटेस्टाइन्स की क्लेंजिंग होती है और हमारा मेटाबॉलिज्म भी फास्ट होता है। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इसका सेवन किस तरह से करना है। तो दोस्तों, यहाँ पे आप एक ग्लास हल्का गर्म पानी ले लीजिए और उसमें आपको मिलाना है 15 से 25 मिलीलीटर तक का amla juice और अब आपको इसे मिक्स कर लेना है। तो इसका सेवन आपको सुबह खाली पेट करना है। तो अब बात करते हैं सावधानियों के बारे में। ब्रेस्ट फीडिंग मदर को या फिर प्रेग्नेंट लेडीज को इसका सेवन नहीं करना चाहिए, या फिर एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही अगर वो अलाउ करते हैं तो ही इसका सेवन करें। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है, अगर आपको सिवियर तौर पे एसिडिटी की समस्या है तो आपको amla juice का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी बॉडी में और भी ज़्यादा एसिड बना सकता है। तीसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ज़रूरत से ज़्यादा इसका सेवन नहीं करना है, जितना बताया गया है उतना ही इसका सेवन करना है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा amla juice का सेवन करने से आपको डायरिया हो सकता है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो ये बहुत ही बढ़िया हेल्थ टॉनिक है जिसको आप अपनी दिनचर्या का हिस्सा बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी इस प्रोडक्ट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन। मैं आशा करती हूँ ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आज की आज ही इसे सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो तब तक दोस्तों आप अपना ध्यान रखिए।